Namaskar doston, फिर से स्वागत है एक नए video में। दोस्तों, अगर आप पंजाब नेशनल बैंक की इंटरनेट बैंकिंग को यूज़ करते हैं जिसमें आप PNB one application को चलाते हैं, तो जैसे आप उसको login कर रहे होंगे तो आपको इस टाइप से एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही होगी। यहाँ पर आप अपने एप्लीकेशन को एक्सेस नहीं कर पा रहे होंगे। इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, कैसे आपको ठीक करना है, वो सब कुछ प्रोसेस इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये प्रॉब्लम क्या है और क्यों आती है, और इसमें मैं आपको शॉर्टकट बता देता हूँ। जैसे ही जिस दिन आपने PNB one registration किया, यानी जो आपने लास्ट transaction password बनाया है उसके 180 दिन बाद में आपको एक नया transaction password बनाना पड़ेगा। हर 180 दिन के बाद में आपका जो पुराना जो transaction password है वो काम नहीं करेगा और आपको एक नया transaction password बनाना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल तरीका है, कोई भी आपको इसमें टेंशन नहीं लेना। इस video में मैं कंप्लीट बता रहा हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं और पहले की तरह आप अपने PNB one application को यूज़ कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है और अगर आप इसको ठीक करना चाहते हैं तो फिर इस video के अंदर बने रहिएगा। चलिए दोस्तों, आज का video शुरू करते हैं। उसके बाद में आपको PNB one app को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपका जो भी लॉगिन पिन है वो आप डाल दीजिएगा। जैसे ही आप लॉगिन पिन डालेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको आगे का एक्सेस नहीं मिलेगा। यहाँ पर 180 डेज लिखा हुआ है, यानी आपको 180 दिन बाद जो भी आपका पूरा पहले वाला पासवर्ड है उसको चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए हमें यहाँ पर कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर लिखा हुआ है एग्जिटिंग transaction password, जो आपका पुराना वाला पासवर्ड है, transaction password अभी जो आप यूज़ कर रहे थे वो आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर आपको एक नया कोई भी transaction password बना लेना है। उसके बाद में यहाँ पर कंफर्म न्यू transaction password आपको डाल देना है। तो चलिए ये तीनों ही मैं सबमिट कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ से मैंने अपनी डिटेल सबमिट कर लिए। उसके बाद में यहाँ पर आपको सबमिट का बटन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो कि चेंज पासवर्ड सक्सेसफुली, जो आपका पुराना transaction password था अब वो काम नहीं करेगा और अब आपका जो नया transaction password अभी आपने जो डाला है वही आपको ट्रांजैक्शन करते वक्त आपको यूज़ करना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैसेज भी आ चुका है और इस प्रकार से यहाँ पर साइन इन पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ जो मेरा एम पिन है, यहाँ पर मैंने डाल दिया। और उसके बाद में आप देख सकते हो कि ये जो एप्लीकेशन ओपन हो गया है, अब मैं इसको एक्सेस कर सकता हूं। तो इस प्रकार आप इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन कर सकते हैं।